वाल्टर अपनी शादी से खुश नहीं था तभी सीटी में और एक आदमी की वाइफ का मर्डर हो जाता है अब वाल्टर को लग रहा था कि उस आदमी ने अपनी वाइफ को मार डाला होका इस बात से हो अपसेस्ट हो गया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको A Kind of Murder 2016 के एक थ्रिलर होल्यूड मुवी एकस्प्लेंड करने वाला हो इसका सस्पेंस हमेशा आपको आपकी सीट के एज़ पर रखेगा तो अंतक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजे अब बिना किसी दे रहेगे एकस्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम मार्टी को देखते है वो आज बहुत ही सस्पिशियस था वो मुवी देखने के लिए गया था पर अचानक से मुवी की बीच में से उठकर चला जाता है अपने साथ वो इसके टीनेज कोवर कर को भी लेकर गया था जो इसकी कवाई दे सके मूवी के बीच में उठकर चला जाता है और बाद में फिर से मूवी देखने के लिए आ गया इसके बाद हम अमारा और एक मेन क्यारेक्टर देखते है इसका नाम है वॉल्टर अपना काम कदम करकर अपनी वाइफ को छोड़ने के लिए स्टेशन पर आए उसके वाइफ का नाम है क्लारा और क्लारा की मदर की तबेद जरा खराब थी जो हमेशा खराब ही रहती थी वॉल्टर आज बहुत एक्साइटेट था वो सेगता है मेरी स्टोरी पबलीश हो चुकी है वो एक Architecture firm में काम करता है क्लारा को उसका इस तरह के से व्राइटिंग करना अठ्शा नहीं लगता वाल्टर के excitement लेकर उसे थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता वाल्टर चाहता था कि वही अपनी कार में क्लारा को उसके मदर के हाँ छोड़ दे पर क्लारा कहती है कि मेरा मूड नहीं है जब इनकी शादी हुई थी तो एक दुसरे के साथ बहुत अच्छे से टाइम स्पेंड क्या करते थे इस तरीके से ट्रीब लेते थे और अपनी डिलिशन्शिप को बरकरार रखते थे पर अब यह सब नहीं होता वाल्टर उन दिनों को मिस करता है वाल्टर को बुरा लगा और घर आकर अपनी न्यू स्टोरी पर काम करना और स्टार्ट कर देता है नेकसिन में हम देखते हैं कि मार्टी की वाइफ की डेथ हो चुकी है इस डेथ को इन्वेस्टिगेट करने का काम यह लॉरेंस का था लॉरेंस एक खतरना डिडेट हुए एक चीज को अगर वो पकड़ ले तो जल्दी से जाने नहीं दे सकता क्लारा जब उन्हें मदर की हाँ से वापस आए तो वॉल्टर और उसके घर पर एक पार्टी थी क्लारा के हाउस में गेश का आना ये भी उसे अच्छा नहीं लगता वो हमेशा कंप्लेन ही करती रहती है वॉल्टर हमेशा सारी सुचियोशन को सुधारने की कोशिश करता रहता है आज इस पार्टी में वॉल्टर के एक फ्रेंड उसके साथ अपनी फ्रेंड को लेकर आई थी इसका नाम था एली इन दोनों का इंटरड़क्शन हुआ और एक दुसरे से बात करने लगते रात में क्लारा ने वॉल्टर को एली के बारें पूछा उसे उस पर शक होने लग गया था वॉल्टर इस बात को उसे जाने देने के लिए कहता है वो आज उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था पर क्लारा ने इसके लिए उसे मना कर दिया वाल्डर उसे बुछता है कि आज कल तुम्हारा मोड ऐसा क्यों होता है इन दोनों में कोई भी फिजिकल रिलेशन हुए बहुत तीन हो गए थे वाल्डर फिर से निराश होकर अपनी स्टोरी लिखने लग जाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि लॉर्रेंस मार्टी से मिलने के लिए आया हुआ था लॉर्रेंस का पुरा शक मार्टी पर है कि उसने अपनी वाइफ को मार डाला होगा वो उसे कहकर जाता है कि किलर कितना भी स्मार्ट हो मैं उसे पकड़ी लूँगा अगली रात वॉल्र जब काम करकर घर पर आया तो कलारा अब भी उस पर गुस्सा थी कहती हैं तुम एली के साथ ही क्यों न टाइम स्पेंट करते हैं तुमें तो वही अच्छी लगती है अब वॉल्र को गुस्सा आ गया था वो फिस से उसके साथ fight नहीं करना चाता था तो गुस्से में वहां से निकल गया नेक्सिन में लॉरेंस को मार्टी की वाइफ की डेट की केस के बारे में पूछा जाता है लॉरेंस ने कहा कि मैं मार्टी को पकड़ लेता पर उसके साथ उस राद उसका काम करने वाला था उसने गवाई दी है कि मर्डर के वक्त मार्टी उसके साथ था इसी वज़े से वो बज गया है जिसने मार्टी के लिए गवाई दी थी उसी के साथ काम करने वाला एक टीनेजर था उसका नाम था टोनी एक दिन जब लॉरेंस टोरी से पुछताज कर रहा था तो मार्टी यह देख लेता है मार्टी टोनी के पास है कहता है जो आंसर तुम पहले देते आ रहे हो वही हमेशा तुमें कंटिनू रखना है सच उन्हें पता नहीं चलना चाहिए अगली दिन वाल्टर फिर से जब काम पर आया तो क्लारा फिर से उसके साथ जगड रही थी वो गहती कि तुम्हें और एली को पार्टी में सब लोगों ने देखा था वाल्टर फिर से उसे समझाता है कि हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है तुम्हें हो क्या गया है हमारा मैरे सिर्फ एक साल तक ही अच्छा रहा इसके बाद तुम हमेशा मुझसे दूर रहती हो तुम्हारी हेल्थ के लिए तुम्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए वाल्टर ने बहुत बार सजिस्ट किया था पर क्लारा किसी भी साइकेटरिस के पास जाने के लिए मना कर रही थी इस बार वो उसके बात मानने के लिए रेडी होके गुसे में अपने रूम में चली के वाल्टर गुसे में कहता है तुम अब घर में अकेली रहो मैं यहाँ से जा रहा हूँ वो बार में आकर निउस्पेपर में मार्टी की वाइफ के देट के बार में पढ़ रहा था इस स्टोरी को उसने फॉलो किया है उसे लगता है कि मार्टी ने उसकी वाइफ को मार डाला ड्रिंक करकर जब वो घर पर वापस आया तो कलारा ने सुसाइट का अटेंट किया था घर की सारी गोलिया उसने खा ली थी उसे हॉस्पिटल में एड्मिट कर देता है डॉक्टर ने कहा तुम्हें उसे साइकोलाजिस्ट के पास दिखाना चाहिए था नेकसिन में वॉल्टर अपनी सारी फ्रस्टेशन अपने फ्रेंड को बताता है कहता है मुझे एक मुमेंट पर लग रहा था कि वो सच मुच में मर जानी चाहिए अब क्लारा जब हॉस्पिटल में है तब वॉल्टर जब अकेला था तो उसे मिलने के लिए एली आई वो उसके लिए कुछ फूल लिगर आती है उसने कहा कि तुमने मुझे कहा था कि तुमारी वाइफ सैटरडेस पर काम कर दिया इसी वज़े से मेहा पर आई वो आज राद एक जगा पर पर परफॉर्म करने वाली थी तो वॉल्टर को भी इन्वाइट कर ले थी है रात में वॉल्टर ज़रा confused हुआ पर बाद में उसके पास चला जाता है। उसका song सुनने के बाद उसे बहुत अच्छी लगी थी। नेकसे इन में हम देखते हैं कि गलारा की तभी अदब ठीक थी। उसे वो घर पर लेकर आता है। गलारा उसे कहती है मुझे promise करो कभी भी बंद होना चाहिए। वहाँ से चला गया। वो जब फिरसी निउस्पेपर देख रहा था तो उसे लगा उसे जाकर मार्टी से मिल कर आना चाहिए। एक किलर कैसा होता है। इस बारे में उसे curiosity थी। मार्टी बुक सेल करता था तो वॉल्टर जाकर उसे एक बुक के बारे पूछता है। बातों बातों में उसने उसे पूछा तुम्हारी वाइफ की डेट हो गई थी। क्या उसका किलर अब तक उन्हें मिल पाया है। मार्टी इस बात पर जरा गुस्सा हो जाता है और उसे इग्नोर कर देता है। आज राज जब वॉल्टर घर पर आया तो क्लार कहती है। मैंने तुम्हें तुम्हारे ओफिस से फॉलो किया था। तुम एली के पास गये थे। वॉल्टर ने फिर से कहा कि हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है। पर अब वो यह सब बरदाश नहीं कर सकता था। वो से कहता है कि अब मैं तुमसे डिवास ले रहा हू मैं मेरी लाइफ इस तरीके से नहीं जी सकता। क्लारा ने कहा कि अगर तुमने ऐसा कुछ भी किया तो मैं सुसाइड कर लोंगी। मेरी डेट के जिम्हेदार तुम हो गये। अगली दिन वॉल्टर जब घर पर आया तो क्लारा घर पर नहीं थी। अपनी मेर्ट से वो बु किता सकते हो। वो बस में चड़ गए वॉल्टर को उससे बात करनी थी तो बस का पीछा करता है। एक होटेल पर बस के रुकने के पाद वॉल्टर को ढूडने की कोशिश करता है पर कहीं भी ढूडनी पाता। सुबा जब वो घर पर पर पहुचा तो उसकी मेर्ट गय थी क क्लारा की मदर की डेथ हो चुकी है। वो क्लारा को तुरंद कॉल करना जाता था पर क्लारा उसके मदर की हाप पहुची ही नहीं। हमें डारेक्ली क्लारा की डेथ बोड़ी दिखाए जाती है। एक बड़े से ब्रीज से नीचे गिरकर उसकी डेथ हो गई थी है। पुछता है कि उस रात हुआ क्या था वाल्टर ने का कि मैं क्लारा से मिलने के लिए गया था वो जब अपनी मदर के बाद चली गे तो मैं अपने फ्रेंड से मिलने के लिए गया हमें कुछ सींस दिखाए जाते हैं जिससे हमें पता चलता है कि वाल्टर उस रात एली से मिलने के लिए गया हुआ था, दुसरा रात उसके साथ इंटिमेट हो गया, इसका मतलब है हमेशा से एली के साथ उसका चक्कर चल रहा था, वोल्डर आकर एली को बता देता है कि मैंने तुमारे बारे में पुलिस को बता हुआ है, एली को ए बात उतनी अच्छी नहीं लगती नेक्सिन में लॉरेंस मार्टी से मिलने के लिए आया हुआ था वो गहता है जिस तरीके से तुम्हारी वाइफ की डेथ हुई थी उसी तरीके से क्लारा की भी डेथ हुई है मैं इस बात को इग्नोर कर देता पर जब भी वाइफ की डेथ होती है तो बहुत बार इसके पीछे हस्बंड ही होते है तुम्हारे साथ काम करने वाले टोनी से भी मैं आजकल बात कहरा हूँ देखते आगे क्या होता है लॉरेंस की इस तरीके से इन्वेस्टियेशन करने की वज़े से मार्टी ज़रा डिस्टब हो गया था अगली सिन में क्लारा के फ्यूनरल हुआ वाल्टर अपने फ्रेंड के साथ था उसे कहता है कभी-कभी मुझे लगता था कि मैं उसे मार डालो उसे इस बात के लिए बहुत बुरा लग रहा था मार्टीन का फ्रेंड कहता है कि लगने में और करने में बहुत डिफरेंस होता है زیادہ वरी मन्द करो क्लारा की डेथ के बाद वॉल्टर के हाँ पर काम करने वाली मेड भी उसे छोड़ कर चली कि उसे लगता था क्लारा के मर्डर के पीछे वॉल्टर ही है नेकसे में वाल्टर को लारेंस पुल्ício सचेशन बुलाता है वहाँ पर उसने एक आदमी को लाया था जो वाल्टर को पहचान लेता है उस आदमी के जाने के बाद लारेंस ने वाल्टर से कहा कि ये आदमी बता रहा था कि उस रात होटेल पर तुम क्लारा को ढूंड रहे थे तुमने मुझे उस रात के बार में जूटका क्लारा से मिलने के बाद तुम डारेक्ली घर नहीं गए थे तुम उसका पीछा कर रहे थे वाल्टर इस बात को मान लेता है कहता है हम दोनों कुछ बात कर रहे थे उसे को फिनिश करने की मैं कोशिश कर रहा था मैं जब होटल पर बहुजा तो उसे कहीं भी ढूंड नहीं पाया मुझे लगा कि शायद वो टैक्सी करकर आगे चली गई होगी तो मैंने फिर उसे नहीं ढूंडा वॉल्टर लॉरेंस को बता देता है कि हम दोनों डिवॉस लेने वाले थे लॉरेंस ने कहा कि जिस तरीके से तुमारी वाइफ की डेथ हुई उसी तरीके से मार्टी के वाइफ की भी डेथ हुई थी क्या तुम उसे जानते हो इसके बाद रात में Walter एली के साथ था तबी Lawrence उसे मिलने के लिए आ गया Walter डर जाता है और घर में एली को छुपा देता है Lawrence ने यहाँ पर Walter के ड्रिंग्स के दो ग्लास नोटिस किया उसे पता था कि हाँ पर वो किसी के साथ है तो सारे घर को देखने लग जाता है मुझे इस तरीके से न्यूस पेपर कटिंग्स निकालनी पड़ती है मैं इसके बार में भूल गया था Walter को लगता है कि अब वो ट्रवल में है तो एली और अपने फ्रेंड के साथ यह सब चीज़े वो डिसकस कर रहा था फ्रेंड ने कहा कि तुम्हें एक लॉयर को हायर कर लो इससे तुम्हें बहुत हेल्प मिलेगी Walter कहता है कि मैंने कुछ नहीं किया तो मुझे लॉयर की जरूरत नहीं एली को भी इस केस के बार में जब सब कुछ पता चला तो Walter पर वो गुस्सा हो गई थी वहाँ से चली जाती है Walter का फ्रेंड उसे यहता है कुछ दिनों के लिए तुम छुट्टी ले लो इस केस की इन्वेस्टिकेशन की वज़े से उनकी फर्म की इज़त जा सकती है लॉरेंस पर भी इस केस को सॉल करने का प्रेशर बढ़ता जा रहा था उसका सुपेर उसे इस केस को जाने देने के लिए कहता है पर जब तक वो इसे सॉल ना कर ले तब तक वो इसे जाने नहीं दे सकता अब लॉरेंस एली से भी पूछताच करने के लिए आयो हुआ था पर एली उसे कुछ भी बात नहीं कर दिये वो फिर वाल्टर को अपने साथ लेता है और मार्टी के पास आता है वाल्टर और मार्टी को उसने इंट्रोडूस करवा दिया वो कहता है तुम दोनों में बहुत सारी चीज़ी सिमिलर है उसने मार्टी से कहा कि वाल्टर तुमारी वाइफ की डेथ में बहुत इंटरस्टेड था। लॉरेंश जो भी इन्वेस्टीकेशन कर रहा था। रात में वालटर मारटी से मिलने के लिए आया। वो गहता है कि मुझे पता है कि तुमने अपने वाइफ का मर्डर किया था पर मैं इस बात को समझ सकता हूँ मार्टी ने उसे वार्निंग दी कहा कि मुझसे दूर रहा करो तुमारी वज़े से डिरिक्टी मेरे पीछे पढ़ा हुआ है जब वाल्टर यहां से निकला तो लॉरेंस उसे देख रहा था उसका शक सही निकला ये दोनों एक दूसरे को जानते थे मार्टी के पास आता है और उसे बहुत मारता है यह देखकर टोनी डर गया था डिरिक्टी उसे भी मार सकता है तो इस वज़े से डर कर अब वो मार्टी के लिए कवर अब नहीं करेगा वो उसरा जो भी सच सच हुआ था ये सारी बाते डिरिक्टू को बता देने वाला है अब मार्टी के बास जादा कुछ आप्शन्स नहीं है उसके बास बहुत ही कम पैसे थे और यहाँ से भाग जाना था वॉल्टर रीच है तो उससे मिलने के लिए आता है मार्टी कहता है तुमारी वाइफ की टेथ होने से पहले तुम मेरे बास बूक लेने के लिए आये हुए थे यह हम दोनों को कनिक कर सकता है इसका प्रूफ मेरे पास है यह चीज मैं डिरिक्टू को नहीं बताऊंगा पर इसके बदले में मुझे पैसे चाहिए वाल्टर इससे थोड़ा सा भी ने डरता और उसे वो पैसे नहीं देगा वाल्टर डारेटली फिर लॉरेंस से मिलने के लिए आया मार्टी ने उसे अभी-भी जो ओफर दी इसके बारे में उसे वो बता देता है लॉरेंस ने कहा कि तुमने मुझे से हमेशा जूटका है अब वो उसे हेल्प नहीं करने वाला था आज पुलीस टेशन में टोनी भी आया हुआ था उस रात मूवी देखते वक्त मार्टी थोड़े टाइम के लिए गायब हो गया था इसके बारे में वो लॉरेंस को बता देता है लॉरेंस फिर डारिकली मार्टी के पास आया कहता है अब सारी चीज़े तुमारे खिलाफ है तुम्हें अब कोई भी बचा नहीं सकता मार्टी सारी चीज़ों की वज़े से बहुत ही गुसा हो गया था राप में वो वॉल्टर का पीछा करता है वो वॉल्टर को नीचे के अंडर्गराउंड टरनल में बुलाता है इन दोनों का पीछा करते वह लॉरेंस भी वहाँ पर पहुच गया था मार्टी एक जगा पर छुप गया और वो वॉल्टर पर हमला कर देता है पर एक्च्छल में लॉरेंस था वो जोर जोर से चिलाने लग गया कि मैने ही अपनी वाइफ को मारा था उसने बाद में देखा कि जिसको उसने मारा ये डिरिक्ट टू लॉरेंस है वॉल्डर है देखकर डर जाता है मार्टी अब उसे मारने वाला था पर लॉरेंस के पीछे पीच उसका बैक अप भी है इन वक्त पर आकर मार्टी पर गोली चला कर वो वॉल्डर को बचा लेते है वॉल्डर थोड़ा सा इंजोर्ड है पर वो अब भी जिन्दा है वहाँ पर बड़े बड़े हम उसके फेस पर स्माइल देखते है अब पुलीस को लगेगा कि क्लारा का मर्डर भी मार्टी नहीं किया था लॉरेंस इन सब चीजों को फिगर आउट कर सकता था पर उसकी भी डेथ हो चुकी है वॉल्डर के स्माइल हमें सस्पेस में छोड़ कर जाती है क्योंकि शायद उसने क्लारा का मर्डर किया था उसने उसको होटेल तक पीछा किया था वो मार्टी की वाइफ की डेट से अपसेश था तो उसी तरीके से उसने क्लारा को भी मार दिया इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एकस्पिनेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा वे बहुत सारी मूवी लेकर आते रहते हैं तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आपकों दाने मत भूलेगा हम वीर से मिलेंगे और एक नमगू के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये